Hey guys, welcome to my study Dost YouTube channel. कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। तो फ्रेंड, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे वोकेबलरी जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाली हैं। ये एक बार नहीं बार बार रिपीट होती हैं, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट वोकेबलरी हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं। आज की फर्स्ट वोकेबलरी क्या है? वर्ड है डिटेस्ट, जो कि क्या एक वर्ब है। मीनिंग हेट, घृणा करना, यानी डिटेस्ट का मतलब क्या होता है? घृणा करना। कीवर्ड हम इसमें क्या बनाएंगे? टेस्ट। ट्रिक क्या बना ली? ज़्यादातर स्टूडेंट टेस्ट से क्या करते हैं? घृणा करते हैं। तो जब भी आपके एग्जाम में आएगा डिटेस्ट, यहाँ से पकड़ेंगे टेस्ट, और भाई स्टूडेंट्स क्या करते हैं? टेस्ट से घृणा करते हैं। बात करें सिनोनिम्स की, तो हेट, अबॉर और डेस्पाइज, आप तीनों को याद कर लीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो सिनोनिम्स क्या होंगे इसके? हेट, अबॉर, डेस्पाइज। बात करें एंटोनिम्स की, तो लव और अडोर इसके क्या होंगे? एंटोनिम्स होंगे। तो I hope आप समझ गए होंगे। जब भी आपके एग्जाम में आएगा डिटेस्ट, यहाँ से पकड़ेंगे टेस्ट, और भाई स्टूडेंट टेस्ट से क्या करते हैं? हेट करते हैं, घृणा करते हैं। तो I hope आप इस ट्रिक को समझ गए होंगे। चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है, चलते हैं सेकंड, एक्रीशन, जो कि क्या एक नाउन है। Meaning increase, enlargement, amassment, accumulation, यानी एक्रीशन का मतलब क्या होता है? वृद्धि। कीवर्ड हम इसमें क्या बनाएंगे? एक कृष्ण। ट्रिक क्या बना ली? एक कृष्ण भगवान ही थे जिन्होंने महाभारत के युद्ध में अर्जुन के हौसले में वृद्धि की थी। तो जब भी आपके एग्जाम में आएगा एक कृष्ण, तो यहाँ से बनाएंगे एक, ये हो गए कृष्ण। तो एक कृष्ण ही भगवान थे जिन्होंने क्या किया था? अर्जुन के हौसले में क्या की थी? वृद्धि की थी। तो जब भी आपके एग्जाम में आएगा एक कृष्ण, आप समझ जाओगे वृद्धि। बात करें सिनोनिम्स की, addition, augmentation, increase, enlargement, amassment, accumulation. आप इन सभी को याद कर लीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है सारे के सारे। तो जब भी आपके एग्जाम में आएगा एक्रीशन, तो इसके सिनोनिम्स क्या होंगे? Addition, augmentation, increase, enlargement, amassment, accumulation. तो भाई आप देख लीजिए, एक वोकेबलरी नहीं है, कई सारी वोकेबलरी एक वोकेबलरी में इंक्लूड कराई जा रही हैं। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट सीरीज़ है भाई ये वोकेबलरी की आने वाले एग्जाम्स के लिए। तो आप सभी को देखिएगा वन बाई वन सारी वोकेबलरी की वीडियो को। बात करें एंटोनिम्स की, तो एंटोनिम्स क्या होंगे इसके? डिक्रीज और डिडक्शन। एक्रीशन के एंटोनिम्स की बात करें तो क्या होंगे? डिक्रीज और डिडक्शन। चलते हैं नेक्स्ट, एल्योर, जो कि क्या एक नाउन है, मीनिंग टू अट्रैक्ट, टेम्प्ट, यानी एल्योर का मतलब क्या होता है? आकर्षित करना। कीवर्ड आलू रे, यहाँ से बनाए आलू और ये बना ली रे। ट्रिक क्या बनाई? अगर मंडी में कोई सुंदर सी लड़की सब्जी बेचते हुए यह कहे आलू रे आलू रे ले लो पाँच रुपए किलो, तो वो क्या करेगी? आकर्षित करेगी। तो जब भी आपके एग्जाम में आएगा एल्योर, तो यहाँ से बनाएंगे आलू रे आलू रे आलू रे, कौन करेगी? लड़की करेगी, और वो क्या करेगी? आकर्षित करेगी। तो I hope आप समझ गए होंगे इस ट्रिक को। बात करें सिनोनिम्स की, तो अट्रैक्ट, चार्म और ल्योर इसके क्या होंगे? सिनोनिम्स होंगे। और बात करें एंटोनिम्स की, तो रैपल और डेटर क्या होंगे इसके? एंटोनिम्स होंगे।
तो आप केवल केवल इसी को याद मत करना, एक इसका सिनोनिम याद कर लो, नहीं, आपको सारे याद करने हैं ताकि आप अपना बेस्ट दे सको वोकेबलरी में, क्योंकि आप एक ही याद करोगे तो भाई बाकी के मतलब आपको याद नहीं रहेंगे, ठीक है। और ये भी पूछे जा सकते हैं आपके एग्जाम में कि ल्योर का मतलब क्या होता है, तो बाकी के मतलब ऐसे भी पूछ सकते हैं एग्जामिनर, आपको दे देंगे ल्योर वर्ड, इसके आपको सिनोनिम बताने हैं, तो अट्रैक्ट होगा ऑप्शन में या चार्म होगा, तो आपको इनमें से टिक करना है, ठीक है। अगर आप इसी को याद करके जाओगे तो भाई अगर ये नहीं पूछा, ये वाला पूछ लिया तो ल्योर, ठीक है, तो आपको सभी याद करने हैं, ऐसा नहीं है आप एक ही याद करो। और बात करें इसके एंटोनिम्स की, तो एंटोनिम क्या होंगे, रेपेल और डिटर। तो I hope आप समझ गए होंगे। जब भी आपके एग्जाम में आएगा एल और, यहाँ से बनाएंगे आलू रे, ठीक है, और वो क्या करेगी लड़की, आकर्षित करेगी। चलते हैं नेक्स्ट, नॉइजम, जो कि क्या एक एडजेक्टिव है, मीनिंग हार्मफुल, नुकसानदायक। नॉइजम का मतलब क्या होता है, नुकसानदायक। बात करें कीवर्ड की, तो नॉइज यानी शोर, आवाज़, तो यहाँ से बनाएंगे नॉइज यानी शोर, आवाज़। बात करें ट्रिक की, तो ज़्यादा नॉइज़ हमारे कानों के लिए क्या है, नुकसानदायक है, हार्मफुल है। तो जब भी आपके एग्जाम में आएगा नॉइज़म, तो यहाँ से बनाएंगे नॉइज़ यानी शोर, आवाज़, और जो कि क्या है, एक नुकसानदायक है हमारे लिए। तो I hope आप समझ गए होंगे ट्रिक को। बात करें सिनोनिम्स की, तो हार्मफुल, ऑफुल, ऑफेंसिव, डिस्गस्टिंग, ये क्या होंगे, सारे के सारे इसके सिनोनिम्स होंगे। और बात करें एंटोनिम्स की, तो प्लीसेंट, फ्रेगरेंट और इनऑफेंसिव इसके क्या होंगे, एंटोनिम्स होंगे। तो आप इन सभी को याद करना, एक को याद मत करना, सभी को याद करना। तो I hope आप समझ गए होंगे। जब भी आपके एग्जाम में आएगा नॉइसम, तो यहाँ से बनाएंगे नॉइस, और नॉइस क्या मतलब शोर, आवाज़, जो कि हमारे लिए क्या है, नुकसानदायक है यानी हार्मफुल है। तो I hope आप समझ गए होंगे ट्रिक को। चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है हजार्डियस, जो कि क्या एक एडजेक्टिव है। बात करें कीवर्ड की, सॉरी मीनिंग की, डेंजरस, खतरनाक, तो हजार्डियस का मतलब क्या होता है, खतरनाक। बात करें कीवर्ड की, यानी यहाँ से कीवर्ड क्या बनाएंगे, हैजा। क्या बनाएंगे, हैजा। बात करें ट्रिक क्या बनाएंगे, हैजा बीमारी जो कि बहुत खतरनाक है, डेंजरस है। तो जब भी आपके एग्जाम में आएगा हजार्डियस, तो यहाँ से बनाएंगे हैजा, जो कि क्या है, हमारे लिए खतरनाक है, डेंजरस है। तो बात करें सिनोनिम्स की, तो प्रिकेरियस, पेरिलस और डेंजरस क्या है भाई, इसके सिनोनिम्स हैं। और बात करें एंटोनिम्स की, तो इसका एंटोनिम्स क्या होगा, सेफ होगा। आप भाई बहुत अच्छा स्कोर बिल्डअप करोगे वोकेबलरी में, बट आपको साथ ही साथ ये जितनी वोकेबलरी आपको दी जा रही है इन सभी को याद करना पड़ेगा। मैं गारंटी दे रहा हूँ भाई, आपका वोकेबलरी में एक नंबर भी गलत नहीं होगा, बट आप जो दे रखे हैं वर्ड्स उनको भी साथ ही साथ याद करते जाइए। ऐसा नहीं है कि आप केवल केवल इसका एक सिनोनिम याद करके चले जा रहे हो, ऐसा नहीं, आपको सारे वर्ड्स याद करने हैं तभी आप बेस्ट स्कोर कर पाओगे वोकेबलरी में, ये मैं गारंटी दे रहा हूँ। और जितने भी एंटोनिम्स हों, सिनोनिम्स हों, सभी को आपको याद करना है। तो I hope सभी भाई लोग याद करेंगे। चलते हैं नेक्स्ट।
नेक्स्ट है मिल्यू, जो कि क्या एक नाउन है, मीनिंग है एनवायरनमेंट यानी माहौल। तो कीवर्ड हम इसमें क्या पकड़ेंगे? मिली यू. क्या पकड़ेंगे? मिली यू. ट्रिक क्या बना ली? मैं तुमसे जब मिलूंगी जब घर का माहौल क्या होगा? अच्छा होगा। तो जब भी आपके एग्जाम में आएगा मिली यू, तो यहाँ से बनाएंगे मिली और यहाँ से बनाएंगे यू. तो जब भी घर का माहौल क्या होगा? अच्छा होगा, मैं तुमसे मिलूंगी। तो I hope आप समझ गए होंगे। बात करें इसके सिनोनिम्स की, तो सराउंडिंग्स और एनवायरनमेंट क्या होंगे? इसके सिनोनिम्स होंगे। और बात करें एंटोनिम्स की, तो फोरग्राउंड और लिमिटेड एरिया इसके क्या होंगे? एंटोनिम्स होंगे। चलते हैं नेक्स्ट, टॉर्पोर, जो कि क्या एक नाउन है, मीनिंग लेथर्जिक यानी आलस। क्या है टॉर्पोर का मतलब? आलस। कीवर्ड हम इसमें क्या पकड़ेंगे? तोड़ फोड़। क्या पकड़ेंगे? तोड़ फोड़। ट्रिक क्या बना ली? वो सारे दिन पत्थर तोड़ने फोड़ने का काम करता है, इसलिए शाम होते ही उसे आलस आ जाता है। तो I hope आप समझ गए होंगे। जब भी आपके एग्जाम में आएगा तोड़ फोड़, यहाँ से पकड़ेंगे तोड़ फोड़, और भाई तोड़ फोड़ का काम करता है वो, तो उसको रात में क्या आ जाता है? आलस आ जाता है। तो बात करें सिनोनिम्स की, तो lethargic, lazy, inactive, sloth, languor, drowsiness, ये सारे के सारे क्या होंगे? इसके सिनोनिम्स होंगे। आप सभी को याद करना, एक याद करके मत चले जाना। बात करें एंटोनिम्स की, तो डिलीजेंस और लाइवलीनेस इसके क्या होंगे? एंटोनिम्स होंगे। तो आप सभी को याद करना, एक को याद मत करना सिंगल। तो जब भी आपके एग्जाम में आएगा तोड़ फोड़, तो यहाँ से बनाएंगे तोड़ फोड़, और भाई वो तोड़ फोड़ का काम करता है, इसलिए उसको क्या आ जाता है? रात में आलस आ जाता है। चलते हैं नेक्स्ट, पेंसिव, जो कि क्या एक एडजेक्टिव है, मीनिंग थॉटफुल, विचारमग्न। कीवर्ड हम इसमें क्या पकड़ेंगे? पेन। क्या पकड़ेंगे? पेन। ट्रिक क्या बना ली? कई बार हमें एग्जाम में जब किसी प्रश्न का उत्तर नहीं आता है तो हम मुंह में पेन डालकर यह सोचने लगते हैं कि यार पता नहीं क्या याद किया था, अर्थात काफ़ी विचार करते हैं। बात करें पेंसिव के सिनोनिम्स की, तो थॉटफुल, रिफ्लेक्टिव और कंटेम्पलेटिव क्या होंगे? इसके सिनोनिम्स होंगे। और बात करें एंटोनिम्स की, तो थॉटलेस और ब्रेनलेस इससे क्या होंगे? एंटोनिम्स होंगे। तो आप सभी को याद करना। तो जब भी आपके एग्जाम में आएगा पेन सिर्फ, तो यहाँ से पकड़ेंगे पेन, और भाई पेन मुंह में डालकर हम ज़्यादा विचार करेंगे कि भाई आंसर क्या था। तो I hope आप समझ गए होंगे पेंसिव का मतलब। चलते हैं नेक्स्ट, इनोशियस, जो कि क्या एक एडजेक्टिव है, मीनिंग क्या है? हार्मलेस, लाभदायक। इनोशियस का मतलब क्या है? लाभदायक। बात करें कीवर्ड की, तो इनो, साउंड ऑफ इनो, यहाँ से बनाएंगे इनो। ट्रिक क्या बना ली? इनो जो कि शरीर के लिए क्या है? लाभदायक है। तो I hope आप समझ गए होंगे ट्रिक को। जब भी आपके एग्जाम में आएगा इनोशियस, तो यहाँ से पकड़ेंगे इनो, और इनो क्या है भाई? लाभदायक है हमारे शरीर के लिए। तो बात करें इसके सिनोनिम्स की, तो हार्मलेस और इनऑफेंसिव इसके क्या होंगे? सिनोनिम्स होंगे। और बात करें एंटोनिम्स की, तो हार्मफुल, इंजरियस और डिस्ट्रक्टिव इसके क्या होंगे? एंटोनिम्स होंगे। तो I hope आप समझ गए होंगे। जब भी आपके एग्जाम में आएगा इनोशियस, तो यहाँ से पकड़ेंगे इनो। इनो क्या है भाई? हमारे लिए लाभदायक है। चलते हैं नेक्स्ट, बिकर, जो कि क्या एक वर्ब है, मीनिंग क्या बना ली? क्वेरल, झगड़ना। बात करें कीवर्ड की, बाइकर। ट्रिक क्या बनाएंगे हम इसमें? दो बाइक वाले टकराने के बाद रोड पर झगड़ने लग जाते हैं। तो जब भी आपके एग्जाम में आएगा बिकर तो यहाँ से बनाएंगे बाइकर, और भाई दो बाइक वाले टकराने के बाद क्या करते हैं? झगड़ा करते हैं। तो बात करें सिनोनिम्स की तो quarrel, wrangle, squabble, dispute, brawl, contend, argue, ये सब क्या होंगे? सिनोनिम्स होंगे किसके? बिकर के। बात करें एंटोनिम्स की तो कोइंसाइड, एग्री, एसिड और कंकर इसके क्या होंगे? एंटोनिम्स होंगे। तो जब भी आपके एग्जाम में आएगा बिकर तो क्या बनाएंगे? बाइकर, और दो बाइक वाले टकराने के बाद क्या करते हैं? रोड पर झगड़ा करते हैं। तो I hope आप समझ गए होंगे। चलते हैं नेक्स्ट। इनिमिकल, जो कि क्या एक एडजेक्टिव है, मीनिंग क्या है? होस्टाइल, दुश्मनी। इनिमिकल का मतलब क्या होता है? दुश्मनी। बात करें कीवर्ड की तो एनिमी, साउंड ऑफ एनिमी, किसकी साउंड आ रही है? एनिमी यानी शत्रु की। तो हम ट्रिक क्या बनाएंगे? शत्रु, जिससे कि हमारी दुश्मनी होती है। तो जब भी आपके एग्जाम में आएगा इनिमिकल तो यहाँ से बनाएंगे एनिमी, जो कि क्या है? शत्रु है, और शत्रु से हमारी क्या होती है? दुश्मनी होती है। तो बात करें सिनोनिम्स की तो होस्टाइल, अनफ्रेंडली, एग्रेसिव, ये क्या होंगे? सारे के सारे सिनोनिम्स होंगे किसके? इनिमिकल के। तो आप सभी को याद कर लीजिएगा। बात करें एंटोनिम्स की तो फ्रेंडली और काइंड क्या होंगे? एंटोनिम्स होंगे किसके? इनिमिकल के। तो I hope आप समझ गए होंगे। जब भी आपके एग्जाम में आएगा इनिमिकल तो यहाँ से बनाएंगे एनिमी यानी शत्रु, और शत्रु से हमारी क्या होती है? दुश्मनी होती है। तो I hope आप समझ गए होंगे। चलते हैं नेक्स्ट। अबोर, जो कि क्या है? एक वर्ब है, मीनिंग क्या होता है? हेट, घृणा करना। कीवर्ड हम इसमें क्या पकड़ेंगे? बोर यानी बोर। ट्रिक क्या बना ली? किसी चीज़ से बोर हो जाने पर हम उससे क्या करते हैं? हेट करते हैं, घृणा करते हैं। जब हम किसी चीज़ से क्या हो जाते हैं? बोर हो जाते हैं, तो हम उससे क्या करते हैं? हेट करते हैं। बात करें सिनोनिम्स की तो हेट, डिटेस्ट, एबोमिनेट और लोथ इसके क्या होंगे? सिनोनिम्स होंगे। और बात करें एंटोनिम्स की तो लव, लाइक, एडमायर इसके क्या होंगे? एंटोनिम्स होंगे। तो जब भी आपके एग्जाम में आएगा अबोर तो यहाँ से पकड़ेंगे बोर, और हम जब किसी चीज़ से बोर हो जाते हैं तो क्या करते हैं? हेट करते हैं यानी घृणा करते हैं। तो I hope आप समझ गए होंगे। चलते हैं नेक्स्ट। गार्निश, जो कि क्या एक वर्ब है, मीनिंग क्या होता है? डेकोरेट, अडॉर्न यानी सजाना। गार्निश का मतलब क्या होता है? सजाना। बात करें कीवर्ड की तो कीवर्ड हम इसमें क्या बनाएंगे? गार्निश पेंट। क्या बनाएंगे? गार्निश पेंट। तो ट्रिक क्या बना ली? गार्निश पेंट जो कि घरों को सजाने के लिए काम में आता है, या गार्नियर शैम्पू जो कि बालों को सजाने के लिए काम में आता है। तो जब भी आपके एग्जाम में आएगा गार्निश तो यहाँ से बनाएंगे गार्निश पेंट। और भाई गार्निश पेंट हम क्यों यूज़ करते हैं? घर को सजाने के लिए यूज़ में लेते हैं। तो I hope आप समझ गए होंगे। बात करें सिनोनिम्स की तो ऑर्नामेंट, ट्रिम और अडॉर्न इसके क्या होंगे? सिनोनिम्स होंगे। और बात करें एंटोनिम्स की तो डिक्रीज और स्ट्रिप क्या होंगे? इसके एंटोनिम्स होंगे। तो I hope आप समझ गए होंगे। जब भी आपके एग्जाम में आएगा गार्निश तो यहाँ से बनाएंगे गार्निश पेंट, जो कि किसके काम आता है? घर को सजाने के लिए काम में आता है। तो चलते हैं नेक्स्ट।
नेबुलस, जो कि क्या एक एडजेक्टिव है, मीनिंग क्या है? नॉट क्लियर, अस्पष्ट। नेबुलस का मतलब क्या होता है? अस्पष्ट। बात करें कीवर्ड की तो नींबू, कीवर्ड हम इसमें क्या बनाएंगे? नींबू। ट्रिक क्या बना ली? अगर आंखों में नींबू डाल दिया जाए तो थोड़ी देर के लिए कोई भी चीज़ अस्पष्ट दिखाई देती है। तो जब भी आपके एग्जाम में आएगा नेबुलस तो यहाँ से बनाएंगे नींबू। और भाई हम किसी की आंखों में नींबू डाल दें तो थोड़ी देर के लिए हर चीज़ उसे कैसी दिखाई देती है? अस्पष्ट। बात करें सिनोनिम्स की तो वेग, हेजी और ऑब्सक्योर इसके क्या होंगे? सिनोनिम्स होंगे। और बात करें एंटोनिम्स की तो ऑब्वियस और क्लियर इसके क्या होंगे? एंटोनिम्स होंगे। तो जब भी आपके एग्जाम में आएगा नेबुलस तो यहाँ से बनाएंगे नींबू। और भाई जब भी हम किसी की आंखों में नींबू डाल देंगे तो उसे कैसा दिखाई देगा? अस्पष्ट दिखाई देगा। तो आई होप आप समझ गए होंगे। चलते हैं नेक्स्ट। अम्यूज, जो कि क्या एक वर्ब है, मीनिंग क्या होता है? एंटरटेन, मन बहलाना, मनोरंजन करना। बात करें कीवर्ड की तो कीवर्ड हम इसमें क्या लेंगे? आम यूज। क्या लेंगे? आम यूज। ट्रिक क्या बना ली? कैटरीना कैफ लड़कों का मन बहलाने तथा मनोरंजन करने के लिए स्लाइस वाले एडवर्टाइजमेंट में आम का ही यूज़ करती है। बात करें सिनोनिम्स की तो एंटरटेन, रिक्रीट, ग्लैडन, प्लीज इसके क्या होंगे? सिनोनिम्स होंगे। बात करें एंटोनिम्स की तो displease, annoy, infuriate, offend, vex, irritate, exasperate इसके क्या होंगे? एंटोनिम्स होंगे। तो आप सभी को याद करिएगा। तो भाई आपकी 15 नहीं 50 प्लस वोकेबलरी कंप्लीट हो गई है, क्योंकि आपको सिनोनिम्स और एंटोनिम्स दोनों याद करने हैं। तो भाई अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक करना और हो सके तो केवल और केवल एक शेयर कर देना। तो आप ऐसे ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Take care, bye bye.